गड़ के सभी स्टुडेंट के लिए इस वक्ते कि बहुत ही अच्छी अपडेट जानकारी निकल के आया है आप सभी स्टुडेंट को बताना चाहता हूँ कि B.A.D.T.L.A.D. 36 गड़ में B.A.D.L.A.D. वाले इस टुडेंट के लिए एक मार्च से एक नया नियम बहुत ही महतुपूर जो है नया नियम अपडेट्स चानकारी निकल कर आने वाला हैं इस वक्ते की जो है बहुत ही अच्छी जो है ब्रेकिंग न्यूज है भरती अपडेट्स के समद में बीना टेट जी हां बीना टीटी टेट एक्जाम दिये भी आप जो है 36 गण में सिक्षक बन सकते हैं आप सभी स्टूडेंट के लिए खुसकबरी हैं अब एट करने वाले स्टूडेंट को बेरोजगार नहीं रहना होगा घर महीने आपको 21,000 रूपे डेखने को मिलेगा जिसने आप अपनी जिन्दगी को बना सकते हैं तो एक के बाद आप लोगों के लिए नहीं नहीं सागात, नहीं नहीं भरती, नहीं ने वेकेंसी होने वाला बस आपको तैयारी करना है आपको महनत करना है रिप्लेशन करना है श्टडी करना है तब ही आपका सेलेक्शन जो हो पाएगा तो हमें तैयारी करने से महनत करने से बिलकुल भी पिछे नहीं आचा है जितना जाद हम तैयारी करेंगे, जितना जाद हम महनत करेंगे, जितना जाद हम पढ़ाई करेंगे, उतनixel ही हमारे लिए अच्छे होगा, उतन ही हमें एक अच्छा बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा और हमारा सेलेक्षन भी अवसरुप से हो पाएगा, तो 36 गर्ण में परवन सेलेरी मिलेगा देखिए हर एक स्टुडेंट का सपना होता है एक अच्छी जवाब पाने एक अच्छी सेलेरी पाने अगर आपको एक अच्छी जवाब दिया जाए एक अच्छी सेलेरी आपको पैकेज मिलेगा तो आपके जिन्दगी बहुत असान होगा और आप वह चाहता है हर एक पढ़नाई करने वाले स्टुडेंट सुस्था कि मुझे जॉब मिले अगर आप जॉब्लेस हो जाएंगे बिरुजगार हो जाएंगे तो बिरुजगारी एक ऐसी पीड़ा होता है जिसे अभी के दौर में हर एक स्टुडेंट फेस कर रहा है तो ऐसे मैं आप से भी स्टुडेंट के लिए ब्रेकिंग म्यूस हैं बेना ट्रेट एक्जाम दिये भी आप जो सिख्चक बन सकते हैं लेकिन हाँ आपका ग्रेजुशन कंप्लीट होना चाहिए बीएट कंप्लीट होना चाहिए तभी आप आवेजन कर पाएंगे तो एक के बाद एक आ चाहता हूं स्लेबस और एक्जाम पैड़ने के बारे में ताकि आपको और अच्छे से जानकारी मिलता है तो बालविकार सेवन सिक्षा सास्तर से आपके एक्जाम समें 30 शंगों के 30 प्रशनाएंगे इसका समानी हिंदी से 25 शंगों के समानी इंग्रेजी से भी 25 शंगों के गड़ित और विज्यान से फीशंगों के समाजी का ध्यन से भी शंगों के कमजूटा से 10 शंगों के और समानी ग्यान से भी 10 शंगों के तो बालविकासे हम शिख्छा सास्त्रके बात करें तो इसमें आपके एक्जाम्स में विकास के उढ़ना है एवां उसकी सिखने से संबद बच्चों के विकास के सिध्धन, परिप्रेख्शों में अभ्याद सिखने में कठनाई भी कलांगता आदी से समंधित बच्चों के सिक्षन से प्रशनाएंगे इसके साथ हिंदी के बात करें तो हिंदी से भी काफी महतुपूर प्रशना है हिंदी से भी, तो हिंदी में आपके एक्जाम्स में स्वर, वेंजन, अक्षरवर्तिनी, वचन, कालवा के शंधी, शंधी के प्रकार, संधी, विक्षे, तब्सम, तद्बह, देशच, परियावाती सब्द, फिलो मारतिया, निकारती सब्द, मुहावरेवा लोकोक्तिया, ये और एकिसे नॉलेज होने चाएए, हर एक चीजों के बारे में आपको अच्छी से और ये जानकारी होना चाहिए, तब जरहेज़ावा देखे, और लिए आइसे और Ф silence के बारे में, ये तो आप एक्जाम्स में बहुत अच्छी से नमबर avenue towards दीज, और दो हमने में और स्क् इंग्ली में आपके एक्जाम्स में जे घराँ में ड्राम्र्ट काफी जादा इंपौर्टन्ट होता है ग्रामर्थ की तैरी करने के लिए आप जे इस इंसेल इंग्लिश रस्मी सी धिश्ब अबंडिके सन की बुक ने शक्ते हैं तो यदि होगी आप ट覺 Hi country एंग्लीश साथ हो गड़ित के बारे में तू गड़ित में आपके एक्जाम समयंगे घतांग, बीजी वन्जग, गुणन, खंसमी, करंशेंडिया, ब्याज, अनुपाते हमसम, अनुपात प्रतिशत, जैनमे, मृत्ति उदर, जंसेंक्या, वृत्ति दर, शमय तथा दूरी, रिखा तथा कोड़ित समते लिए अक्रिती शांखी, इन सभी से प्रशना आपके एक्जामे गड़ित से पूछे जाते हैं, तो गड़ित के तयारी करने के लिए डॉक्टर आरे सक गरवाल का बुक ले शकते हैं, ताकि आपको गड़ित के बारे में कम्प्लिट रुप से जानकारी मिल पाएगा, साथ ही रिजनिंग के बारे में हम बात करें, तो रिजनिंग के लिए आप जो है, अरिहंत का मास्टर रिजनिंग ले सकते हैं, जिसने आपको वर्बल, नौन वर्बल, इनलेटिकल, ये सभी जानकारी आपके रिजनिंग में दिया रहते हैं, तो रिजनिंग के त्यारी करने के लाँ पर यहंद का मास्टर इसनिंग दे सकते हैं तो इन सभी से त्यारी किज़ा और आपके रिज्णिंग के अप्रप्रिशन बहुत इसते से हो पाइगा रिज्णिंग के बारे में आपको कम्प्रिट नॉलेज मिल पाइगा त्यक्ते बाद एक जो है छप इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ, साइंस के बारे में तो साइंस भी काफी जादे इंपोर्टन्ट है, साइंस में आपके एक्जाम्स में आएंगे बाले वंगती, वास्पन, सुचाला, कुछाला, प्रकास के सुरोध्वनी के प्रकार्ध्वनी, संचरन, सुंबा के गोड धर्मा विज्ञान एंप्राद्योगी के दैनिक जो में विज्ञान कमा तो कोशी का कोशी का विभाजन मानों से रित्य भी बिन नंग तंत्रा इसमें आपका जैवी का जैवी घटक सुछ मजुआं से फैलने वाले रोग जिसमें आपका खत्रा डिखिरिया है जाट साइंस में पूछे जाते हैं तो साइंस की बुख जाते हैं तो साइंस के बारे में कंप्लेट नौलेज मिल जाएगा तो इसेных से समाजी का नौलेज है जिससे तो हर एक सब्जेक्ट हैं सहनी कोंप्योटर से सिख्चक भरती पर इपक्डिक्च में 10 सांग को फ्रेशन हैंगे तो इसी तरह से मेरे चैनल्स पर नई नी वीडियो ने भरती नई विकेंज से साम सब इस्टूडेंट के लिए निकल कर आते जाएंगे तो ज़्यादा ज़्यादा मेहनत कीजे ज़्यादा एक्जाम की श्टडी कीजे प्रिफेशन कीजे त्यारी कीजे आपका सेलेक्शन जो वीडियो को धन्याद